Good evening, welcome back. आज की ब्लू बुलेट सिर्फ दो ही है, तो मरने के चांसेस तो बहुत ही कम हैं। हालांकि अच्छे सवाल है, क्वेश्चन अच्छे हैं, समझने के लिए भी अच्छे हैं, तो उसी को आज हम कंप्लीट करेंगे। So blue bullet question number one, draw a schematic diagram of a circuit consisting of a battery of three cells of two volt. बोल रहे हैं कि एक स्कीमेटिक डायग्राम बनाइए, सर्किट बनाइए कंसिस्टिंग जिसमें हो ऑफ अ बैटरी, बैटरी हो ऑफ थ्री सेल्स जिसमें तीन सेल हो और एक हर एक सेल का वोल्टेज हो टू वोल्ट, मतलब टू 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 थ्री ज़ा सिक्स वोल्ट की सर्किट हमें बनानी है। अ फाइव ओम resistor, एक पाँच ओम का resistor, and eight ohm resistor, आठ ओम का दूसरा resistor and twelve ohm resistor. यहाँ पे resistor की जगह रेजिस्टेंस लिखा होता तो बेटर था, बट एनी हाउ कोई प्रॉब्लम नहीं है। पाँच, आठ और बारह तीनों resistor लगाने हैं। कनेक्शन इन्होंने स्पेसिफाई किया है, हाँ, एंड plug key, एक plug key भी चाहिए। All connected in series, ये तीनों के तीनों सीरीज में लगेंगे। मतलब रेजिस्टेंस अगर हमें टोटल निकालना हो तो सीधा साधा एडिशन कर देना है। तो सर्किट के ऊपर चले उससे पहले देखते हैं, a battery of three cells of two volt each equals to the battery of potential six volt. अगर दो वोल्ट की तीन बैटरी को हम एक साथ लगाते हैं तो टोटल, टोटल वोल्टेज डिफरेंस जो हमें मिलेगा वो two into three six volt होगा। The circuit diagram below shows three resistors of a resistance twelve, eight and five ohm connected in series along with a battery of potential six volt. नीचे सर्किट जो दिया गया है उसमें दो वोल्ट, दो वोल्ट, दो वोल्ट, यहाँ पे देखिए बड़ा छोटा मतलब एक सेल, बड़ा छोटा मतलब दो सेल, बड़ा छोटा मतलब तीन सेल। ये जो बड़ी लाइन है वो इंडिकेट करती है पॉजिटिव टर्मिनल, जबकि छोटी लाइन इंडिकेट करती है नेगेटिव टर्मिनल। इन तीनों को एक ही सर्किट में कनेक्ट करूं तो वो total two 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 six volt की सर्किट हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पे plug key ऑन कंडीशन में है तो करंट फ्लो पॉजिटिव से लेकर नेगेटिव तक हमें दिखाना पड़ेगा। यहाँ पे पाँच, आठ और बारह सीरीज में लगे हुए हैं तो आप रेजिस्टेंस यहाँ पे जिगजैग में पाँच ओमेगा, आठ ओम और बारह ओम, ये तीनों चीज़ें सीरीज में हमने दिखा दी। तो ये पूरी सर्किट हमने बता दी। फिर से वेरीफाई कर लेते हैं। बैटरी आ गई, आ गई, टू वोल्ट के तीन सेल्स आ गए, आ गए, पाँच, आठ, बारह resistor आ गया, आ गया, plug key आ गई, आ गई, ऑन कंडीशन में है, है। तो पूरी सर्किट हमारी हो गई। क्वेश्चन नंबर एक, पहली बुलेट जो हमको छू के निकल गई, ज़्यादा कुछ मुश्किल था नहीं।
Second question, redraw the circuit of question number one. मतलब जो हमने अभी मजदूरी की उस मजदूरी को फिर से कीजिए, सर्किट को ड्रॉ कीजिए। Putting in an ammeter to measure the current through the resistor and voltmeter to measure the potential difference across the 12 ohm resistor, what would be the readings in the ammeter and a voltmeter? बोल रहे हैं कि सबसे पहले तो आप सीरीज कनेक्शन में ammeter लगा दो और कितना Electricity का बहाव बह रहा है वो हमें बताओ, कर देंगे। क्यों? क्योंकि एक ही फॉर्मूला लगने वाला है which is V is equal to I R, Ohm's law, आसानी से हो जाएगा। और 12 ओम के resistor में वी थ्री अगर है, इसी सर्किट में हम देखें, यहाँ पे हमें एक voltmeter लगाना पड़ेगा। अगर मान लीजिए इसको वी थ्री लेते हैं तो इसको आर थ्री लेना पड़ेगा। करंट तो हमारे पास मिल जाएगा, तो ये भी काफ़ी आसानी से हो जाएगा प्रॉब्लम। तो पूरी सर्किट फिर से हमने बना ली, तीन दो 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 छः वोल्ट की battery plus minus on condition में, तो करंट फ्लो हो रहा है। यहाँ पे या यहाँ पे सीरीज में ही ammeter हमने लगा दिया which is positive and negative terminal, हो गया, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। पाँच ओम, आठ ओम, बारह, क्योंकि हमें सिर्फ बारह ओम का वोल्टेज देना है इसलिए हमने सिर्फ बारह वोल्ट के पैरेलल में ही voltmeter लगाया है। हमें पता है कि ammeter ऑलवेज सीरीज में लगेगा जबकि voltmeter ऑलवेज पैरेलल में लगेगा। An ammeter should always be connected in series. Ammeter always series में ही आप जोड़ सकते हो with a resistors while the voltmeter should be connected in parallel, जबकि voltmeter को पैरेलल में ही कनेक्ट कर सकते हो। अगर voltmeter को सीरीज में और ammeter को पैरेलल में कनेक्ट किया तो क्या होगा? आप रिसर्च करो, मुझे बताओ, वरना मैं दो तीन ऑनलाइन सेशन के बाद बता ही दूंगा। To the measure the potential difference as shown in figure below. इस फिगर में जैसे दिया खाया गया है, यहाँ का ही वोल्टेज डिफरेंस हमें देना है। Using Ohm's law we can obtain the reading of a ammeter and a voltmeter. Ohm's law से हम ये दोनों चीज़ें निकाल सकते हैं। तो ये सीरीज में कनेक्टेड है, इसी वजह से the total resistance of a circuit, पूरे सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा पाँच, आठ और बारह, बारह और आठ हो गया बीस और पाँच पच्चीस, तो टोटल रेजिस्टेंस है ट्वेंटी फाइव ओम। अभी we know that the potential difference of circuit is six volt, ये पूरी सर्किट छः वोल्ट की है। Hence the current flowing through the circuit is resistors can be calculated as follow. V is equal to IR. Rearrange करें क्योंकि हमें करंट चाहिए, तो current is equal to V upon R. Voltage है सिक्स वोल्ट और रेजिस्टेंस टोटल सर्किट का है पच्चीस ओम, तो सिक्स बटा पच्चीस that is zero point twenty four ampere. तो पूरे सर्किट में zero point twenty four amps current दौड़ रहा है। तो आई तो ये सीरीज कनेक्शन में हर जगह सेम ही होने वाला है। Let the potential difference across the 12 ohm resistors be V1. मान लीजिए कि ये 12 ओमेगा के ऊपर जो वोल्टेज डिफरेंस मिलेगा वो मान लेते हैं कि V1 है, तो हमें पता है कि V1 is equal to I R one. I क्यों चेंज नहीं हो रहा? क्योंकि पूरे सर्किट में एक ही फ्लो बहता है।
तो आई हमारे पास है 0.24 है इंटू रेजिस्टेंस कितना है 12 ओम, तो टोटल हो जाएगा 2.88 वोल्ट। मतलब ये कितना वोल्ट खाएगा या कितने वोल्ट का है, तो हो गया 2.88 वोल्ट, अप्रोक्सीमेटली 3 वोल्ट का बल्ब है, ऐसे आप समझ लीजिए। Therefore, an ammeter reading will be 0.24 ampere and the voltmeter reading will be 2.88 volt. तो ये पूरा प्रॉब्लम हमारे साथ यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट ऑनलाइन सेशन में, जैसे कि हमने पिछले सेशन में सीरीज़ कनेक्शन की बात की थी कि सीरीज़ कनेक्शन में वोल्टेज बढ़ता है या नहीं, करंट बढ़ता है या नहीं, रेजिस्टेंस का क्या होता है, सिंपल ऐड होता है या किसी और तरीके से एडिशन होता है, उसी तरीके से हम नेक्स्ट ऑनलाइन सेशन में पैरेलल कनेक्शन की बात करेंगे कि पैरेलल कनेक्शन में ये तीनों जो चीज़ें हैं वी, आई एंड आर, उसका पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है। उसके लिए नेक्स्ट ऑनलाइन सेशन का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। इस सेशन में कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। टिल देन रिवाइज वेल और थैंक यू सो मच।